सो दोस्तों मुसे ये question बाहर पर किया गया है कि कैसे सर मैं कौन सा landing page बनाऊं क्या Hexus में use करूं कि लोग आया और मेरी चीजों को purchase करें तो guys क्या होता है कैसे होता है कौन सी चीज़े important होती है और believe me this landing page can give you $50 plus अगर आप ऐसे ही करके सही से landing page create करूगे तो तो अगर आप जारना चाहते हो कि कैसे landing page create करना चीह है वो भी मैं आपको example के साथ दिखाऊंगा तो इस वीडियो में बने रहना है इस वीडियो को लास तक जरू देखना and let's get started so guys my name is T and I'm the best in the world as you know all तो दोस्तों आल हम लोग बात करने वाले landing page के बारे में और आपको सामने देख दिया होगा कि कौन सी चीज़े important होती है landing page में एक basic landing page में because landing page में और भी बहुत साथ चीज़े होती जो important होती है but यह जो चीज़ है वो basic है और यहां से सारा landing page का game is started होती है तो कुछ landing pages पहले आपको दिखाऊंगा जो बिल्कुल फाल्त है और कुछ landing page इस बात में आपको दिखाऊंगा जो बिल्कुल अच्छे है और ऐसे ही landing page आपको बनाने है अगर आपको सच में earning करनी है from online और यह जो landing page का game है यह हर चीज़ में use होता है चाहा है वह कोई website हो चाहा हो कोई sales funnel हो कुछ भी वहां पर आपको landing page का ज़रुवत परत होता है hook यानि attraction मतलब कौन सी ऐसी लाइन पड़के आपके landing page का मैं नीचे की चीज़ें पड़ू तो वह hook का होना बहुत ज़दा important है आपके landing page में second चीज़ होती है that is called call to action call to action यानि कि मैं आपके landing page में आया तो आप मुझे कोई वहां पर option दे रहे हो कि नहीं कि buy now register now submit your email get your free things इस तरह का button वहां पर आप मुझे दे रहे हो या नहीं दे रहे हो उसका position भी right होना चाहिए और जो third चीज़ है presentation कि कैसे आप represent कर रहे हो अपने पूरे landing page में क्या हो बहुत जादा problem create कर रहा है बहुत साथ है उसमें confusion है कभी इधर कभी तर देखना आप बहुत सारी problems हो थ करता है आपके landing page में because देखो affiliate एक ऐसा चीज है जहांपर आपको landing page best होना चाहिए because landing page और आपको दूसरा email email marketing and landing page ये दो चीज़ मिलके आपको पूरा sales दिलाते है because landing page जो है वो आपको traffic drive करने में आपकी मदद करता है और email से आप लोगों को sell करते तो तो ये दो चीज़ उस landing page को present किया है अपने product के लिए तो सबसे पहले हम एक उधारन बेगेंगे that is called एक school का उधारन है और ये बहुत ही ज़्यादा बखवास landing page है I can say you देखो सबसे पहले मैं इस landing page में आया यहां बहुत सारे options है तो इतना सारा option आपको रखने की जरुवत ही नहीं है landing page because आपको लोगों को confused नहीं करना है और ये एक particular website भी है but website में भी आपको तरीके से landing pages लगाने है तो ये एक बिल्कुल बेकार मैं बोलूँ का landing page है because आप जो ना तो कोई call to action है ना तो कोई hook है और सबसे बड़ा confused लिया जा रहा है लोगों को इतना सारा ये जो menu है वो देखे अब जो next चीज़ है वो भी मैं एक school का लिया हूँ ये एक अलग school है I think okay school है और यहां पर देखो यहां पर भी कोई भी ऐसा hook नहीं है जो आपको ऐसा करे कि आप जागी नीचे देखो चीज़ हो ठीक है बट यह simple है ठीक है यहां पर बताया है कि यह क्या क्या चीज़ प्रजेंट करना है इसके बाद यह नीचे कुछ भी इस तरह का फालतू का इतना सारा photo डाल के नहीं रखें तो अगर जो भी इंके website पर आएगा तो 100% को नीचे जाएगा चेक करेगा और उनको सफाइस यह चीज़ मिल जाएगी बट यहां पर भी कोई भी हुक नहीं है call to action नहीं है आप यहां पर आपको call to action होना चीज़ है और presentation के लिए मैं इसको गुड बोलूमा जो थार्ड वेबसाइट है यह भी एक medical college की institute की website है यहां पर देखो यहां पर भी वही चीज़ बहुत सारे confusion no clear presentation और no call to action तो ऐसे जो लेंडिंग पेज़ेस हैं जो website के लिए यूज हो रहे हैं मैं बोलूमा यह 100% fail होते हैं और यहां से इंको कोई भी leads भी नहीं मिलता है as you know all ठेक है तो अब यह जो तीन तो आपको बरबाद देख चुका दि इसे जो school है institute है या कोई भी colleges है या कुछ भी हो तो आप इनको contact भी कर सकते हो अगर आप एक social media agency own करते हो अगर आप एक marketer हो तो आप इनको contact कर सकते हो और आप इनको बोल भी सकते हो कि आपका जो website है मैं उसको upgrade कर सकता हूँ और वहां से भी आपको बहुत सारे leads दे सकता हू बता रहा हूँ कि आप यह जाके उनको बोल सकते हो तो वह आपको ऐसा भी बोलेंगे कि हाँ आप मेरे website को upgrade कर सकते हो और वहां से आप काफी अच्छी earning कर लोगा अगर आप यह भी करते हो तो यह भी एक earning करने का trick है बट यहां मैं आपको landing pages के hacks बता रहा हूँ तो मैं वह अब यह जो तीन चीज़ा आपको ध्यांगे रहते हैं जो फर्स्ट वेफसाइट मैंने खोल रहा हूँ यह एक software है email का सब्सक्राइब यह खोल रहा हूँ तो यहां कर देखो free your marketing machine first line and that is called hook ठेक है free your marketing machine क्या free में oh shit यह क्या है free कर ओ चलो नीचे देखते है राइक ऐसी करते ह आप जब भी कुछ free की चीज़ देखतो चलो देखते हैं क्या चीज़ है कहीं free की sell लगी है sell लगी है तो आप जाको 50% off तो आप जाकर देखोंगे पता करोगे हमाई क्या मिल रहा है आपर तो वैसे ही आपका hook जो बहुत तगड़ा होना अची है अच्छा होना अची है और इसके कुछ tricks होते हैं जो आपको follow करने है that is called copyrighted tricks ठीक है तो वो मैं बाद में कभी बताऊंगा इसको link जो आपकी line है वो काफी अच्छे से लिखनी है अपने landing page में तो जैसे ही आप इस landing page में आया है आपको देखो hook मिला free your marketing machine ठीक है hook मिल गया next आपको मिला call to action तुरंथ call to action because जरूरी नहीं आपको customer ऐसे करके नीचे जाएगा तुरंथ call to action उसको देना है तो यहाँ पर आपको मिल गया call to action अब जैसे आप यहाँ पर sign up free call to action तुरंथ click करोगे और यहाँ पर sign up करोगे जालता chance यही रह गया यहाँ तो hook मिल गया call to action मिल गया और simple landing page है खतम कुछ भी problem नहीं देखो यहाँ पर इन्होंने testimonials type के भी चीज़ें दिखा दिया है कि यह इंके साथ काम कर रहे है Facebook के साथ काम कर रहे है PayPal के साथ काम कर रहे है और भी बहुत साथ चीज़ों के साथ काम कर रहे है तो यह देखो इंदम simple presentation है और managing partner अपने दिखा दिया एक photo and बस ख़द है ठीक है तो click funnel का भी आप यहाँ देख सकते हो hook यहाँ देख सकते हो click funnel give you everything you need to market, sell and drive your product and service online तो ऐसे करके आपको hooks का use करना है then यह use करते है points तो थोड़ा सी critical है बट यह भी बहुत स्यादा usable form की चीज़ों की चीज़ों को use करते है तो अब जैसी यहाँ पर कोई भी चीज़ मैं बोलूँगा कि यह भी एक काफी अच्छा landing page है जो आपको simply सारी चीज़ें बताता है अब जो third landing page यह आप ज़्यादा तर यूज कर सकते हो CPA marketing में और इस समय आप इसको affiliate marketing भी यूज कर सकते है लेकिन अगर आप इसको CPA marketing में यूज करो तो यह बहुत जादा काम आएगा और बहुत अच्छा आपको traffic drive करके देगा और इस चीज को मैं मुलूँगा कि यह 10 में से 9 point गैदर करता है ठीक है तो first इसने यहाँ पर पूछा है कि how did you hear about us तो अब लोगों को Qs खेंला बहुत जादा पसंद है ठीक है तो आप जैसे आपको यह question कोई करेगा और यहाँ प page बहुत ही जादा अच्छा है क्योंकि इतने बड़े बड़े जो sites है लोग है वह इस चीज को promote कर रहे है ठीक है तो आप जैसे इस पर अधर क्लिक करोगे and proceed to next करोंगे यह next में आपको जाएगा और वहाँ पर आपकी email का demand करेगा तो it's a best landing page और आप इसको sales funnel भी बोट सकते ठीक है विकास इन्होंने फर्स्ट पेज को ही landing page बना दिया ठीक है तो next आपको call to action and third में आपको वह चीज़ offer कर देंगे तो यह दो एक page का है simple है hook यहाँ पर दिया हुआ है brand new system reveal how to getting free bitcoin and grow them by up to 2.5% और day तो यहाँ पर आपको hook दिया हुआ है free का फिर उसके बाद आपको सीधा call to action दिया गया है कि आप उसमें quiz को खेले next page पर जाए अपना email भी आप submit करें because लोग engage करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं यह human psychology है तो यह जो page है यह भी बहुत यह अच्छा page है तो आप यह इस तरह के pages का use कर सकते हैं और believe me जब आप ऐसे करके काम करोगे तो 100% आपको बहुत ही अच्छा खासा traffic आएगा और conversion भी जब traffic आएगा आपके चीज़ों को देखेगा तो वो convert भी होगा तो इन तीन चीज़ों का ध्यान रखो कि hook call to action and representation कि कैसे आपको represent करना है चीज़ों क इन तीन चीज़ का ध्यान रखो जब आप इन तीन चीज़ का ध्यान रखोगे अपने landing page में तो believe me जितना traffic आप drive करोगे उसमें से अच्छा खासा traffic convert भी होगा तो उझे लगता है आपको ये वीडियो बहुत ज़दा पसंद आए होगी आशा करता हूँ कि मैंने कुछ value दी आपको इस time में जो time आपने इस वीडियो को देखने में लगा है तो next time जब भी आप create कर रहे हो ऐसा page landing page तो इस चीज़ का ध्यान रखो कि आपको तीन चीज़ का ध्यान रखना है और बहुत ही अच्छे से रखना है तब ही आपका जो traffic है वो convert होगा तो thank you for watching guys मिलते हैं तो आप जे रिन